तोपी देन लगे सी सरक्ख्यास तेदा केंदे सी पगा नाल सरक्ख्या करांगे ए बक्वास गल्लाने ए सोचना चाईदा सी किंदर दी सरकार नू ए ओडर देन तो पहला जदो के असी ये जानते हैं के सिक तोपी जा हेलमेट नहीं पौन एनिया जंगा सिख्खा ने दस्तार नाली लडिया ने दमाले आँ देनाल लडिया ने सारा गडी दी लडाई इकी सिख्खा ने जदो दस जार अफगाना दा मकावला कीटता तेवो दो केड़ा हेलमेट ते टोपी पाई सी गी इस गल दी कोई गरंटी थोड़ी है कि हेलमेट पाउन तो बाद कोई वाजी कदे शहीद ही नहीं होगा गल यह है कि तुसी इस गल नू छेड़ना ही क्यों चौन नहीं हो तोड़ना क्यों चौन नहीं हो ये सिख नहीं पॉना चल्दा, सिख केंदा है कि मैंनू मरना मन्जूर है, मैं टोपी नहीं पॉना पुझाब चभी ऐसे यां कहलो कि आत्मा मां बैठी हैं, जिनना नू जिनना दे सिरादे पगाने परोना नू पगान तो बड़ी तकलीफ है सिख काल जी सियासत लाइफ देख रहे हो ते मैं हर आवरंदर सिंग बेनिपाल आज गाल एक वर फिर तों सिख फौजियां दी करांगे क्योंकि एक खास चार्चा छिड़ गई है कि सिख फौजियां दे लही वी हेलमट पेंड़ना लाजमी होवेगा पर इस गलता जिड़ा करड़ा विरोध है ओ जतेदार अकाल तक साहब दे बजों करदता गया है इसे बारे चर्चा करांगे कि की समय देनाल बदनदी जरूरत है या जिस तरीके देनाल चाहे वर्ड वार रहा होवे उस वेड़े भी सेख फौजियां ने कदे भी कैसे हलमट दा सहारा नहीं लेया हमेशा दस्तार दे विच रहे या उसे तरीके देनाल साधी परवपरा जारी रहेगी मिरे नाल स्टूडियो च माजूद ने साधे निउज एडिटर सिमरन जोस सिंग मकड मकड साब की बदलना पवेगा या असी अपनिया इना खास करके जड़ियां तार में करवायता ने असी नहीं होना नू छेड़ सकते राओ जी स्वाल ही पैदा नहीं होना बहुत स्पष्ट गल्ला है एदेज कोई किंतू परंतू नहीं होना चाहिदा कोई देते स्वाल नह आजमी है और बदल दे वक्त दे नाल इनू बदलना चाहिदा मैंनू लगदा के बकवास गल्लाने एदे सोचना चाहिदा सी केंदर दी सरकार नूए और देन तो पहला क्रीवन बारा साड़े बारा हजार दे निड़े हेलमेट जीड़े और कीते गए तर्क की दिता जा रह थले पठका बन दे है पागदे थले ओ पूरा सिरकवर नी करदा ए नवा हेलमेट आया है पूरा सिरकवर करदा है पर जदो के असी जान दे हैं के सिख टोपी जा हेलमेट नहीं पहुंदा आज ग्यानी हरपीद सिंग ने इस गल्दा करड़ा विरोध जिड़ा ओ तिखा उ है कवे के सेफटी आस्ते किता जा रहे है और एदा साथ दिन चाहिए नहीं सिख ने किनिया जंगा लड़ियां ने 400 साल तो गुरू हर्गबिंद पाजशा तो सिख जंगा लड़ दे आ रहे हैं इनिया जंगा सिख ने दस्तार नाली लड़ियां ने दमालेयां दे नाल पाज़ दे विच वी जो तो पहला पारतजाद हुंदे ही हलांकि उस तो पहला भी ब्रिटेश इंडियन आर्मी दे विच सिख ने बॉल्डवार लड़ेने और सिख आर्मी जड़ी सिख रेजिमेंट खासता औरते सी गी ओ इड़ा इंपॉर्टेंट हिस्सा ब्रिटेश आ अफगान्ऽा तो पहला ही है आफगंगानों मेंकाल केता, तो तो तक हड़ा हेलमीट टूप ज़ो हानक दे पानके हलमीट होटो तो पागान आर्मीट हिए पर वो यह तरक दे रहे हैं ना कि भी हलमट ऐसे ने भी बुलिट होते चो क्रॉस हो नहीं सकती यह तरक इस तरीक के दे जाए दस्तार भी जड़ी है ओ एकुली उनना ही जड़ा है जरूरी है और दस्तार उनना ही प्रोटेक्टिव भी है हुन देखो जेदा सिरफ वरोध करन गल नहीं है गल है कि तुसी इस गल नूँ छेड़ना ही क्यों चानियों तोड़ना क्यों चानियों जे सिख नहीं पौणा चन्द सिख कहनदा कि मैंनू मरना मनजूर है मैं टोपी नहीं पौण दूज़ा एस्पैक्टेव यह कि तुसी आज जैस तरीके दी शुरुआत कीत पग लाजमी नहीं है यह तोपी आली पौणी पोगी ताहां उसी आर्मी चाह सकते हो पाग थोड़ी प्रोटेक्टिव नहीं है तो रख्या नहीं रख दी थोड़ी पंजाब कर रहे हैं के पारत सरकारे लेकी आई पंजाब च भी ऐसे यहां कहलो के आत्मा मां बैठी है जिनना नू जिनना दे सिरादे पगाने परोना नू पगा तो बड़ी तकलीफ है ओ थल्ले बहुत कमेंट कर दे फिर कई पेज बनेने जिड़े आके इस गल्दे विरोच खड़ जन दे लो जी तोपी देंड लगे सी सुरख्या सते ता केंदे सी पंगानाल सुरख् करते आरे यहां ओं पामें पहला अले हत्यार सीगे तलवारा आले नेजेयां आले ओपामें मॉडन हत्यार आया पामें वह बंदुकां आया इके संतालियां आया सेख्य से त्रीके नाल जंगा लटदा आया और इस मेंनू लग दाया के पारस सरकार नूंवे फैसला वापस लेलेना चाहिएगा